तो देखते हैं यहाँ पे क्वेश्चन नंबर नाइन में हमसे क्या पूछा गया है, what is the need for a system of controlandcoordination in an organism. तो हमें यहाँ पे क्यों जरूरत पड़ी controlandcoordination की ऑर्गेनिज्म में। ऑर्गेनिज्म में हमारे यहाँ पे प्लांट भी आ जाएगा, ह्यूमन बींग्स भी आ जाएंगे, एनिमल्स भी आ जाएंगे, जो भी यहाँ पे लिविंग ऑर्गेनिज्म है सब आ जाएंगे। ऑर्गेनिज्म को यहाँ पे controlandcoordination की इसलिए जरूरत पड़ी क्योंकि वो यहाँ पे सर्वाइव कर सके। अगर मैं यहाँ पे प्लांट की बात करूँ तो प्लांट में यहाँ पे क्या होता है, प्लांट हार्मोन होते हैं जिसकी वजह से वो यहाँ पे सर्वाइव कर पाता है। जैसे कि यहाँ पे प्लांट को यहाँ पे carbon dioxide, water and sunlight की जरूरत पड़ती है, जिसकी वजह से वो अपने यहाँ पे हार्मोनल सिस्टम है उसको यहाँ पे क्या कर सके, कंट्रोल कर सके। कंट्रोल जैसे कि आपको यहाँ पे पता होगा प्लांट फोटोसिंथेसिस के प्रोसेस से क्या बनाता है, खाना बनाता है। उसके बाद वो यहाँ पे उसको पानी लेना होता है। उसके बाद यहाँ पे जो एक्सचेंज ऑफ गैसेस का काम होता है वो कहाँ पर होता है, स्टोमेटा में होता है। तो उसकी वजह से वो यहाँ पे कार्बन डाइऑक्साइड ले पाता है और ऑक्सीजन रिलीज कर पाता है फोटोसिंथेसिस के दौरान। और जो यहाँ पे प्लांट के रूट्स होते हैं वो यहाँ पे ग्रेविटी की तरफ जाते हैं, मतलब जहाँ पे ग्रेविटी होती है उसकी तरफ जाते हैं, या जहाँ पर पानी होता है उस तरफ वहाँ पे क्या करते हैं, मूवमेंट करते हैं, प्लांट हार्मोन की वजह से होता है वो भी। और अगर यहाँ पे सनलाइट पड़ रही है तो प्लांट यहाँ पे सनलाइट की तरफ मूव करते हैं, जैसे कि आपने यहाँ पे सनफ्लावर देखा होगा। तो यहाँ पे controlandcoordination की वजह से जो यहाँ पे वीक स्टीम होते हैं वो यहाँ पे नाइबरिंग सपोर्ट्स की वजह से क्लाइंब कर पाते हैं, चढ़ पाते हैं। अगर मैं यहाँ पे ह्यूमन बींग्स की बात करूँ तो जो यहाँ पे controlandcoordination होता है वो हमारा किसकी वजह से होता है, वो हमारे यहाँ पे ब्रेन एंड स्पाइनल कॉर्ड की वजह से हो पाता है। उसमें हमारे यहाँ पे एक्शन आ जाता है, थिंकिंग आ जाती है एंड बिहेवियर आ जाता है। तो जो हमारे यहाँ पे ह्यूमन नर्वस सिस्टम होता है आसपास से इंफॉर्मेशन इकट्ठी करता है और उसके अकॉर्डिंग वहाँ पे क्या करता है, रिएक्ट करता है। तो अगर मैं यहाँ पे controlandcoordination की बात करूँ ह्यूमन बींग्स में तो वो यहाँ पे वॉलेंट्री एंड इनवॉलेंट्री एक्शन आ जाते हैं। उसके बाद हमारा एंडोक्राइन सिस्टम में वो हेल्प करता है। अगर मैं यहाँ पे वॉलेंट्री एक्शन की बात करूँ तो उसमें हमारा यहाँ पे क्या हो जाएगा, जिसमें हमें सोचने की ज़रूरत पड़ती है तो वो हमारे यहाँ पे वॉलेंट्री आता है, और इनवॉलेंट्री एक्शन में जहाँ पे हमें थिंकिंग की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इसके यहाँ पे कुछ एग्जाम्पल दे रखे हैं, जैसे कि हार्ट बीट हो गया, ब्रीथिंग हो गई, reading, riding, cycling, dancing. Cycling और डांसिंग, राइटिंग और रीडिंग, इन सब में हमें यहाँ पे वॉलेंट्री एक्शन की जरूरत पड़ती है क्योंकि यहाँ पे हमें सोचना पड़ता है। और ब्रीथिंग, हार्ट बीट, ये सब हमारे यहाँ पे क्या होते हैं, इनवॉलेंट्री एक्शन में आ जाते हैं क्योंकि ये अपने आप होता है, ये हमेशा होते रहेंगे। हार्ट बीट है वो अपने आप हमेशा होता रहेगा, सांस भी हम लेते रहेंगे जब तक हम यहाँ पे जिंदा हैं। अगर मैं यहाँ पे एंडोक्राइन सिस्टम की बात करूँ तो ये भी काफ़ी हेल्प करता है controlandcoordination में in human beings, like metabolism हो गया, डेवलपमेंट हो गया, रिप्रोडक्शन हो गया, और अपनी बॉडी को प्रिपेयर करने के लिए किसी भी सिचुएशन के लिए। तो होप आपको ये वाले क्वेश्चन का आंसर समझ में आ गया होगा। अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।